सरसों के साथ बनाया गया ये kacche kele ki sabji है, जो कि बेहद ही tasty है और बहुत ही सेहतमंद है। तो ummid hai आज की ये सब्जी आपको पसंद आएंगे और अगर अच्छे लगे तो प्लीज़ मेरी channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। Welcome to sofikas kitchen. ये दो कच्चे केले हमने लिया है। पहले इसकी हम छिलके उतारेंगे, इस तरह से काट के निकालेंगे छिलके को। थोड़ा सा मोटा होता है बनाने का छिलका, तो थोड़ा मोटा ही निकाल लीजिएगा, इसका ग्रीन वाला पार्ट्स नहीं होना चाहिए। बहुत ही आराम से ये निकल जाता है, कोई परेशानी नहीं होता है। इस तरह से हम दोनों केले के छिलकों को निकाल लेंगे और उसे अच्छे से धो लेंगे। ये देखिए दोनों का हमने छिलके उतार लिया है। अब इसकी पीसेस करेंगे। इस तरह से थोड़ा मोटा-मोटा रखा है। ये बहुत जल्दी पकने वाला सब्जी है, इसीलिए थोड़ा मोटा रखा है, ज़्यादा पतला होने से ये टूट जाता है। अब इसकी मसाले तैयार करते हैं। ये दो बड़े चम्मच हमने सरसों लिया है, इसे पंद्रह मिनट तक हमने भिगो के रखा था। साथ ही एक इंच अदरक की टुकड़े हैं और छः सात लहसुन की कलियाँ और दो मीडियम साइज़ की प्याज है। इन सारी चीज़ों को हम मिक्सी में डाल के अच्छे से पीस लेंगे। अगर आपको मिर्च पसंद है तो आप हरी मिर्च भी इसमें ऐड कर सकते हैं। चलिए इसे पीस लेते हैं। ये देखिए हमने पीस लिया है, इस तरह का ही चाहिए। ये पेस्ट रेडी हो गया है। अब इसके साथ ही हम दो मीडियम साइज़ के टमाटर को भी पीस लेंगे। अब हम गैस ऑन करेंगे, उसमें डालेंगे कढ़ाई। साथ ही दो टेबलस्पून सरसों का ऑयल डाला है मैंने। आप कोई सा भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। ऑयल गर्म हो गया है तो इसमें हम केले की सब्जी को डाल देंगे। हमें इसे हल्का सा फ्राई करना है। इस तरह से हिलाते हुए करीब दो मिनट हम इसे फ्राई करेंगे। ज़्यादा ब्राउन नहीं करनी है हमें, बस सुनहरा होने तक ही इसे फ्राई करना है। ये देखिए दो मिनट हो गया है लगभग। अब हम इसे निकाल लेंगे प्लेट में। अब इसी कढ़ाई में हम फिर से एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे और इसमें डालेंगे हम एक छोटे चम्मच साबुत जीरा। जीरे को थोड़ा चटकने देंगे, साथ ही डाल देंगे हम पिसा हुआ सरसों का पेस्ट को। इसे भी अच्छी तरह मिक्स करेंगे। ये देखिए इस तरह से हिलाते हुए आप इसे मिक्स करना है। जैसे मिक्स हो जाए इसमें डाल दिया है एक छोटे चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटे चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटे चम्मच जीरा पाउडर, साथ ही आधा छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ये कलर के लिए है, और आधे छोटे चम्मच से भी कम थोड़ा सा गरम मसाला हमने इसमें डाला है। इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए।
गैस की फ्लेम को थोड़ा सा हाई करके हम इसे लगातार चलाते हुए भूनेंगे। इसे हमें अच्छे से भूनना है। जैसे ही ये थोड़ा ड्राई हो जाए, हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर प्यूरी को। ये हमने डाल दिया है पिसी हुई टमाटर को। अच्छे से चला लेंगे। साथ ही डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने से ये जल्दी पक जाता है। इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। अब दो मिनट हम इसे ढक के पकाएँगे। ये देखिए दो मिनट हो चुके हैं। मसाला अच्छे से पक चुके हैं। अब इसको थोड़ा सा ड्राई करके हम इसमें डालेंगे सब्जियाँ। सारे सब्जी को डाल दिया है, इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको मसाला ज़्यादा ड्राई लगे तो इस वक्त आप थोड़ा सा इसमें पानी डाल सकते हैं। मैं इसमें दो बड़े चम्मच पानी डाल दिया है। ये देखिए, अभी ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसे हम फिर से दो मिनट ढक के पकाएँगे। ढक देने से ये जल्दी पक जाते हैं। ये देखिए, हो गया है। आधे से ज़्यादा ये सब्ज़ी हमारा पक चुके हैं। अच्छे से एक बार हिला दीजिए इसको। अब हम इसमें पानी डालेंगे ग्रेवी के लिए और तब तक पकाएँगे जब तक कि ये अच्छे से कुक ना हो जाए। ग्रेवी आप अपनी पसंद से रख सकते हैं। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा पानी चाहिए तो आप थोड़ा ज़्यादा पानी डाल दीजिए। मैंने दो बड़े कप के पानी डाले हैं। ये देखिए इसमें उबाल आ चुका है। इसी तरह बिना ढक्कन लगाए हमें इसे पकाना है। देखिए हमारा ये बनके तैयार हो गया है, कितना बढ़िया लग रहा है। इसे आप चेक कर लीजिएगा एक बार ज़रूर कि ये कितना पक गया है कि नहीं। ये देखिए कितना आराम से ये टूट रहा है, मतलब ये अच्छे से पक चुके हैं। अब इसे हम सर्व कर सकते हैं। लग रहे हैं ना कितना बढ़िया। इस सब्जी को आप किसी भी डिश के साथ खा सकते हैं, चाहे वो रोटी, चावल, पराठा, पूरी कोई भी हो। आप बड़े आराम से इसकी मज़े ले सकते हैं। बहुत ही हेल्दी है और बच्चों के लिए भी बहुत अच्छे हैं। उम्मीद है आज की ये रेसिपी आपको पसंद आए होंगे। तो तब तक के लिए चलते हैं। Good bye and take care.